पत्यूजना के खिलाब भार्टे केसान यूनियन ने सौंपा गया पर केंद्र सरकार द्वारा ज़ारी अपनी पत्यूजना का देश भर में खासा विरोग देखने को मिल रहा है। पत्यूजना को संबोधित ग्यापन दियम खुबा को सौंप कर अगनी पत्यूजना को जब से जब रद्द करने के अपली की है। इस यूजना से देश के यूवा वर्ग का सिर्फ नुकसान होनी वाला है। किसानों का साथ के लिए छलावे कावे तक निस्तारन नहीं हो सका। किसान अभी भी अधर में लटका हुआ है। और ये सरकार अभ्योवा वर्ग को निशाना बना रही है। सौपे जाने वाले ग्यापन के दौरान पचास से अधिक सदस से मौजूद रहे हैं। क्या नाम है आपको। आज आप सभी लोग कलेक्टेट प्रांगण में घट्टा हैं क्या मामला है। ये जो अगनी पत्योजना सरकार द्वारा लाई गई है। इसके विरूद में किसान उन्यन उत्री है। इसमें चार साल की नौक्री दी जा रही है। चार साल बार बच्चा कहां जाएगा। सड़क में खड़ा हो जाएगा। पेंसिन भी कोई नहीं है। कोई आगे की इतना उकड़ी की कुई जवाबदाई दे ही नहीं। वैसे में किसान की बच्चे बरबाद हो जाए। लगबग कितने लोग आपके साथ मौजूई है। आज आपके द्वार डियम साब को ग्यापन सौपा जा रहा है। क्या मांगे हैं। मांगे हमारी हैं जो सरकार नए कनून लेके आई है। अगनी पत्थी होजना। जो कल के लड़कों का भविष्ष खराब होना है। किसान के बच्चे हैं, मजदूर के बच्चे हैं। और उनका चार साल मात नौपी मिलना है। चार साल बाद और डिटायर हो जाए। फिर कहां जाएंगे। तो ऐसे कनून हमको न चाहिए। जिसमें बच्चों का भविष्ष खराब होना है। यह अगनी पत्थी होजना बिल्कुल गलत कानून है। इसको तत्काल वापिस होना चाहिए। किस के संबंद में आप ग्यापन सौप रहे हैं। ग्यापन अगनी पति युद्ना की समद्ने साउफ रहे हैं राष्ट प्रति महोदय जी को द्वारा डियम महोदय लगब कितने लोग आपके साथ मौजूद दो लोग के आज पास अभी हैं अब देट मीडिया के लिए महोबा से संदीब कुमार के रिपोर्ट